नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी हर साइज के Princess Cut Blouse की Cutting. तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमारा जो अस्तर है उसकी Cutting करेंगे और जो साड़ी का कपड़ा है उसकी Cutting करेंगे। तो इसमें मैं आपको हर साइज का बताऊंगी। तो देखिए सबसे पहले तो हमें कपड़े को डबल करके रखना है इस तरीके से। तो देखिए सबसे पहले आपको लंबाई लेनी है। आप जितनी भी लंबाई रखना चाहते हैं, तेरह इंच या चौदह इंच, वो आप अपने हिसाब से लें। और एक इंच हमें ज़्यादा लेना है क्योंकि हमारा यहाँ पे गोलाई में जाएगा नीचे की साइड। तो हम यहाँ पे लेंगे चौदह इंच की लंबाई, तो तेरह इंच हमारा तैयार रहेगा। अब देखिए हम जैसे डीप गला बनाएंगे तो हम यहाँ पे लेंगे साढ़े पाँच इंच। अगर हम बूट नेक बनाएंगे तो जैसे हमारे चौदह इंच के शोल्डर हैं तो हम यहाँ पे लेंगे सात इंच। आरुमल भी हमें सात इंच लेने हैं। अब देखिए साइज के हिसाब से हमें थोड़ा कम ज़्यादा करना है। जैसे हम बत्तीस या चौंतीस साइज के बनाएंगे तो हम यहाँ पे आरोमल लेंगे, बोलेंगे साढ़े छः इंच, क्योंकि आधा इंच तो हमारा इस तरीके से शेप में जाएगा। अब देखिए चेस्ट की बात करें तो जैसे अगर आप बत्तीस चेस्ट का बनाएंगे तो आठ इंच पे यहाँ पे निशान लगाएंगे और छत्तीस साइज का बनाएंगे तो आप यहाँ पे नौ इंच का निशान लगाएंगे। और फिर आपको यहाँ पे सिलाई के लिए कपड़ा अलग से लेना है, तो यहाँ पे आप एक या डेढ़ इंच सिलाई के लिए कपड़ा ले सकते हैं। अब देखिए आजकल Princess Cut Blouse बना रहे हैं तो उसका गला बूट नेक ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ज़्यादा चल रहा है। तो हम यहाँ पे गले की चौड़ाई लेंगे तीन इंच, गले की लंबाई लेंगे पाँच इंच और यहाँ पे हमें ऐसे गोलाई में निशान लगाना। अब देखिए जैसे हमारा Blouse है छत्तीस साइज का, तो नौ इंच हमारा यहाँ पे फिटिंग का कपड़ा आएगा। नौ इंच का हम आधा करेंगे यहाँ पे तो आएगा साढ़े चार इंच। तो यहाँ पे हमारे टक्स का निशान आएगा साढ़े नौ इंच पे। तो हमें यहाँ पे इस तरीके से निशान लगाना है। और इसको देखिए पहले हमें यहाँ पे गोलाई में इस तरीके से, उसके बाद देखिए हमें इसको ऐसे करके ऐसे मिलाना है। इसमें कुछ कम नहीं कुछ ज़्यादा नहीं। अब देखिए हमें पफ चाहिए तो यहाँ पे हम दो इंच लेंगे पफ के लिए। तो जो हमारा यहाँ पे टक्स का निशान है ये, इसको हमें देखिए इस तरीके से इतना हमारा कपड़ा जाएगा जब भी हमारा यहाँ पे अच्छा पफ आएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे दो इंच लिया है, तो देखिए दो इंच हमें यहाँ पे लेना है। तो यहाँ पे हमने दो इंच ज़्यादा लिया है और यहाँ पे कम किया है। यहाँ पे हमें ये Cutting में निकालना है कपड़े को। सबसे पहले हम यहाँ पे गले का Cutting करेंगे। ये कपड़े को मैंने तिरछा काटा है क्योंकि बूटनेक गला है, हमारा बूटनेक गला है तो उसको हमें थोड़ा तिरछा ही काटना है। अब देखिए इसको हमें इस तरीके से निकालना है।
यहाँ पे हम इसको थोड़ा जुड़ा रखेंगे आधा इंच। अब देखिए हमने इसको ऐसे Cutting कर लिया, जो हमारा ये कपड़ा था वो हमने निकाल दिया। अब हम जब इसमें ऐसे करके सिलाई लगाएंगे तो इसमें एक अच्छा सा पप आएगा, इस तरीके से यहाँ पे पप आ जाएगा। अब इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे भी हमें आधा इंच गोलाई में Cutting करना है। अब देखिए हमें पीछे का पल्लर निकालना है। अब देखिए जो हमारा आगे का पल्लर है उसी को हम इस तरीके से रखेंगे और जो दो इंच हमने ज़्यादा लिया है इसको हम ऐसे मोड़ देंगे, क्योंकि ये हमने अलग से लिया है ना दो इंच, तो इसको हमें पीछे की साइड नहीं लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने आगे और पीछे के दोनों पल्लर Cutting कर लिया। अब हमारा जो साड़ी का कपड़ा है इसके ऊपर हम ये रखेंगे अस्तर को। तो यहाँ पे हमारी ये लेस है तो इसको निकालना है पहले हमें। तो इस लेस को हम आधा आधा करके लगाएंगे बाजू पे। अब देखिए इसमें से हमें बाजू भी निकालनी है, तो कपड़े को हम देखेंगे कि किस तरीके से रखें कि उसमें से हमारा आसानी से बाजू भी आ जाए। तो जब भी आपके पास छोटा कपड़ा हो तो आप इसी तरीके से रखें। अब देखिए यहाँ से हम बाजू को निकालेंगे। ये हमारा पीछे का पल्लर है। अब ये कपड़ा बचा हुआ है, इसमें से हमें बाजू निकालनी है। अब यहाँ पे हमारे कपड़े की जो चौड़ाई है वो है अठारह इंच। अब यहाँ पे ये कपड़ा थोड़ा सुकड़ा है तो इस पे हमें प्रेस लगानी है पहले, जब हम इसको सीधा करेंगे। तो कपड़े की चौड़ाई हमारी अठारह इंच है और इसकी जो लंबाई है, हमें बाजू की लंबाई रखनी है चार इंच, तो पाँच इंच का एक कपड़ा है। तो इसी के बराबर हमें अस्तर का Cutting करना है, क्योंकि इस पे तो हम प्रेस लगा के इसको सही करेंगे जब इसको जोड़ेंगे। अगर आपके पास इस तरीके का कपड़ा हो जो सुकड़ा सुकड़ा रहता है, उस पर आप अच्छे से प्रेस लगा के और अस्तर की Cutting करें, उसकी Cutting ना करें, क्योंकि जो साड़ी का कपड़ा है वो थोड़ा सुकड़ा है। ये कपड़ा ही ऐसा आता है कि ये प्रेस लगाने से ही सही आता है। तो देखिए यहाँ पे हम बाजू के लिए जो चौड़ाई लेंगे अस्तर की, वो लेंगे बीस इंच की। तो हमने यहाँ पे बीस इंच की चौड़ाई ले ली अस्तर की, और इसकी लंबाई लेंगे वो लेंगे हम पाँच इंच।
अभी हमारा कपड़ा बचा हुआ है तो इसको देखिए हमें इस तरीके से डबल करके रखना है। यहाँ पे लेंगे हम तीन इंच, इसको हमें ऊपर के साइड इस तरीके से लेके जाना है। आधा इंच हम यहाँ पे मोहरी का Cutting कर लेंगे। अब देखिए जो हमारा साड़ी का कपड़ा है उसको हमें इसके ऊपर रखना है और फिर जोड़ेंगे अस्तर को। तो देखिए ये थोड़ा खींचेगा, इस तरीके से खींचेंगे ना तो ये बराबर आ जाएगा अस्तर के ऊपर। तो यहाँ पे हमारा ये बाजू है और ये हमारा पीछे का पल्लर है। और देखिए जो हमारा बीच का शोल्डर है ना, वहाँ से हमें प्लेट का निशान लगाना है इस तरीके से। और इसको बनाना बहुत सरल है Princess Cut Blouse को। बस हमें जो हमने दो इंच का कपड़ा काटा है उस पर ही हमें सिलाई लगानी है। देखिए यहाँ पे हमें इसको ही ऐसे जोड़ना है। तो अगर आप पे स्टिचिंग नहीं आती है तो मैंने बहुत ही आसान और सरल तरीके से स्टिचिंग बताई है, तो आप प्लीज चैनल में देख लें Princess Cut Blouse की स्टिचिंग किस तरीके से की जाती है। तो यहाँ पे जो हमारा ये साड़ी का कपड़ा है ना, उसको भी हमें इसी तरीके से काटना है और थोड़ा सा जुड़ा रखेंगे, क्योंकि जब हम इसको जोड़ेंगे ना तो आसानी से जुड़ जाएगा। तो इस तरीके से हमने इसको भी काट लिया है और फिर हम इसको जोड़ेंगे। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। जो भी नए लोग हैं वो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या है, आने वाली जो भी नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।